Hello students, you are most welcome in Oxford Malwa Academy and today we are going to a chapter, chapter number 4, a truly beautiful mind, जिसको कि कहा गया है एक सुंदर और सच्चा दिमाग। अब ये जो चैप्टर है हमारा अल्बर्ट आइंस्टाइन के बारे में लिखा गया है, जो कि एक बहुत बड़े वैज्ञानिक थे और उनके जीनियस होने का जो प्रमाण देते हैं उस बारे में यहाँ पर बताया गया है। कुछ बातें यहाँ पर लिखी गई है कि who do you think of when you hear the words genius. <coughs> क्या कौन सोचता है कि जब इस शब्द को सुनते हो कि जीनियस, जीनियस शब्द को सुनते हो तब तुम किस प्रकार सोचते हो। उसके बाद में कहा गया है कि हु इज़ ए जीनियस, और जीनियस कौन है। What qualities do you think a genius has, और जीनियस में क्या-क्या गुण होते हैं, इस बात को अपने को देखना है। उसके बाद में यहाँ पर कहा कि we shall now read about the German civil servant when took the world by storm about a hundred years ago. हम यहाँ पर जर्मन के एक ऐसे व्यक्ति के बारे में पढ़ने वाले हैं जिन्होंने संसार में और उसमें सालों से जो है क्या किया, सैकड़ों सौ साल हो गए लगभग अपना मुद्दा मतलब अपना जो नाम कमाए हुए हैं। In the summer of 1905 the 26 year old published in quick succession. 1905 में जो गर्मी की जो 1905 की जो गर्मी थी उसमें 26 साल की जो 26 साल पुराना जो स्टूडेंट था उसने जो है क्या है एक सफलता हासिल की थी। योर ग्राउंड ब्रेकिंग पेपर्स, और उसके जो ग्राउंड ब्रेकिंग पेपर्स जो थे about light, the mention of particles, जो पार्टिकल्स थे, जो अणु जो थे वो, या यूँ कह सकते कण जो है वो, the electromagnetic of moving bodies, और जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो ये साइंटिफिक वर्ड हैं जो स-, इस, इसमें जो बताए गए हैं बॉडीज शरीर के अंदर जो, जो इसके बाद में इलेक्ट्रॉनिक जो इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन वाले वो इस प्रकार से, एंड एनर्जी और एनर्जी के बारे में, हिज वर्क ऊर्जा के बारे में, his work took up only a few pages in scientific journal, और उनके कुछ कार्य ऐसे जो यहाँ पर बताए गए हैं, but Change changed for ever our understanding of space और उन्होंने हमारे ब्रह्मांड के बारे में जो हमें बताया है और उसमें बदल, कुछ बदलाव किया है, कुछ उन्होंने बात बताई है ब्रह्मांड के बारे में। Time and the entire cosmos और जो सारा संपूर्ण जो ब्रह्मांड है कॉस्मोस है, उसके बारे में बताया है। And transformed the name Einstein और उसका नाम है उस वैज्ञानिक का Einstein into a synonyms for genius और उसको जी, जीनियस नाम दिया गया। आइंस्टाइन के बजाय उसे जीनियस नाम दिया गया है। Fifty years after his death और पचास साल की मृत्यु मतलब उनकी मृत्यु के पचास साल बाद भी Albert Einstein genius still regain और वो जो है अपने इस क्षेत्र में जीनियस साबित हैं पचास साल बाद भी। चलो हम अब उसके बारे, उनके बारे में कुछ पढ़ते हैं। Albert Einstein was born on fourteen March 1879 क्या अल्बर्ट आइंस्टाइन का जो जन्म हुआ था वो 14 मार्च अठारह को हुआ था। In German city of Ulm Ulm की मतलब जर्मन सिटी में हुआ था। Without any indication that he was destined for greatness कि उनके बारे में ऐसा कोई इंडिकेशन जो संकेत नहीं मिला कि वो इस, इनके जो भाग्य है वो महान बन सकता है। ऑन the contrary इसके विपरीत his mother thought उसकी माँ ने सोचा Albert was a freak freak का मतलब होता सनकी या अपने मनमौजीपन का काम करना तो उसकी माँ उसके बारे में सोचती है कि ये तो फ्रीक लड़का है मतलब मनमौजी लड़का है। To hear his head sorry to her his has head seemed much too large अब उसका जो सिर था वो आम लड़कों से ज़्यादा बड़ा था मतलब ये कि आइंस्टाइन का जो सिर था वो आम लड़कों से ज़्यादा बड़ा था। At the age of two and a half यानी ढाई साल की उम्र में Einstein still wasn't talking Einstein जो है बोलना नहीं सीखे थे। When he finally did learn to speak जब वो अंत में बोलना जब सीखे ही अटर्ड एवरीथिंग ट्वाइस और वो हर बात को दो बार बोलते थे। ट्वाइस ट्वाइस का मतलब होता है दो बार बोलना। Einstein did not know what to do with other children Einstein जानते नहीं थे कि वो दूसरे बच्चों के साथ कैसा व्यवहार करें, कैसे रहें। And his playmates called him brother हाँ ब्रदर बोरिंग और उसके जो दोस्त थे वो अधिकतर उसे ब्रदर बोरिंग के नाम से बुलाते थे। So the youngest youngsters played by himself इसलिए वो जो है वो लड़के जो है स्वयं खेलते थे, वो इनके साथ नहीं खेलते थे। इसके आगे यहाँ पर कहा गया है कि मच ऑफ टाइम, यानी ज़्यादा से ज़्यादा समय लड़के वो खुद खेलते थे और ये जो लड़के जो ये जो आइंस्टाइन थे ये स्वयं अपना खेल खुद खेलते थे, मतलब वो उन बच्चों के साथ नहीं खेलते थे। He specially loved mathematical toys. Einstein ख़ास तौर पर जो इलेक्ट्रॉनिक जो मैकेनिकल मतलब कि जो टेक्निक वाले जो खिलौने थे उससे अधिकतर वो खेलते थे। Looking at his newborn sister Maja, जब उनके यहाँ पर एक नई लड़की का जन्म हुआ, मतलब उनके यहाँ पर ना उनकी बहन का जन्म हुआ जिसको कि माजा नाम दिया गया है। He is said to have said, और उन्होंने इस प्रकार माजा के बारे में कहा, फाइन अच्छा है, but where are her wheels, लेकिन इसके पहिए कहाँ हैं। मतलब एक वो लड़की जो छोटा बेबी था उसको बोलते हैं कि ये तो ठीक है लेकिन ये उल्टी लेटी हुई है, लेकिन इसके पहिए कहाँ हैं, ये चलती कैसे है। तो इस प्रकार से यहाँ पर उस छोटी सी बच्ची के बारे में यहाँ पर आइंस्टाइन अपना व्यू रखते हैं। इसके बाद में यहाँ पर a head master once told his father, एक मतलब हेड मास्टर ने वहाँ के प्रधान, प्रधान अध्यापक ने फिर एक बार बोला कि उसके बारे में, किसके बारे में, आइंस्टाइन के बारे में बोला कि what Einstein chose as a profession wouldn't matter, के आइंस्टाइन जो भी प्रोफेशन चुनेगा, जो भी कार्य चुनेगा वो कोई खास नहीं होगा, वो कोई मतलब सक्सेस वाला नहीं होगा, because क्योंकि he will never make a success anything at anything, यानी उसे किसी भी कार्य में सक्सेस नहीं मिलेगी। Einstein began learning to play the violin, अब यहाँ पर जो है आइंस्टाइन ने जो है वायलिन बजाना शुरू कर दिया at the age of six, छः साल की उम्र में, because his mother wanted to him to, क्योंकि उसकी माँ भी यही चाहती थी कि वो संगीत भी सीखे। He later became a gifted amateur violinist, और अंत में जो है वो अधिकतर सबसे अच्छे वायलिन बजाने वाले बन गए। Maintaining this skill throughout his life, और वो इस प्रकार से उनके जीवन को जो है मेंटेन करने लगे थे उन वायलिन बजाकर और अन्य काम कर कर।
फोर्थ पैराग्राफ में यहाँ पर कहा गया है कि but Albert Einstein was not a bad pupil, कि अल्बर्ट आइंस्टाइन कोई ख़राब स्टूडेंट नहीं थे। He went to high school in Munich, वो म्यूनिख में हाई स्कूल में गए। Where Einstein's family had moved when he was fifteen month old, कि जब वो पंद्रह महीने का था तब उसके माता पिता जो है वो चले गए थे म्यूनिख में। And scored good marks in almost every subject, वो अधिकतर हर सब्जेक्ट में अच्छे मार्क्स लाते थे। Einstein hated the school's regimentation. Regimentation मतलब होता है वहाँ के स्कूल का जो वातावरण है उससे, वहाँ का जो अनुशासन है उससे वो रेजिमेंट मतलब कि हाँ रेजिमेंटेशन मतलब यही होता है कि वहाँ के वातावरण से वो खुश नहीं थे। And often clashed with his teacher, और अक्सर उनके जो टीचर्स हैं उनसे झगड़ा होता रहता था। At the age of fifteen, पंद्रह साल की उम्र में Einstein felt so stifled stifled there that left the school for good, और आई उन्होंने क्या किया फिर पंद्रह साल की उम्र में वहाँ से उस स्कूल को छोड़ दिया। अगले पैराग्राफ में यहाँ पर कहा गया है कि द प्रीवियस ईयर, पहले साल, Albert parents had moved to Milan, तो पहले साल ही वहाँ पर मिलान में चले गए वो। And left their son with relatives, और अपने पुत्र को वो अपने रिश्तेदार के यहाँ छोड़कर चले गए। आफ्टर प्रोलॉन्ग्ड डिस्कशन, और एक लंबे चर्चा के बाद में Einstein got his wish to continue his education in German. उसके बाद में जब चर्चा हुई और चर्चा के दौरान उन्होंने फैसला किया कि वो अपनी बाकी बची हुई एजुकेशन कहाँ लेंगे, तो जर्मन में लेंगे, स्पीकिंग स्विट्ज़रलैंड, जो कि अधिकतर स्विट्ज़रलैंड में है। इन ए सिटी, उस सिटी में लेंगे, which was more liberal than Munich, जो कि ज़्यादा स्वतंत्र है म्यूनिख के बजाय। मतलब म्यूनिख में ज़्यादा कानून, कायदे कानून हैं, लेकिन यहाँ पर स्वतंत्रता है। Einstein was lightly gifted in mathematics, highly sorry Einstein was highly gifted in mathematics, के गणित जो है उनको एक तरह से उपहार में मिला था। एंड इंटरेस्टेड इन फिजिक्स, उनका फिजिक्स में भी इंटरेस्ट रहा। एंड आफ्टर फिनिशिंग स्कूल, और स्कूल ख़त्म करने के पश्चात, स्कूल की एजुकेशन ख़त्म करने के पश्चात, he decided to study at a university in Zurich, और वो जो है उसके बाद ज्यूरिख सिटी में गए अपनी बाकी की शिक्षा ग्रहण करने के लिए, कॉलेज की शिक्षा ग्रहण करने के लिए।
But science wasn't the only thing that appealed to the dashing young man with the walrus moustache. अब यहाँ पर ये कहा गया है कि साइंस तो उनके साथ था ही था, लेकिन उनका जो, उनके जो शरीर था, उनके जो बॉडी थी वो बिल्कुल डैशिंग थी, बिल्कुल भारी थी और उनकी एक मोटी सी मूछ थी। तो वो इस प्रकार से यहाँ पर बहुत डैशिंग दिखते थे, है ना। इसके आगे हम लोग पढ़ते हैं। सेवन्थ नंबर का जो हमारा पैराग्राफ है उसमें यहाँ पर जो कहा गया है कि he also felt a special interest in a fellow student. वो यहाँ पर जो है एक उनका जो एक विचारधारा मिल गई थी मिलेवा नाम की लड़की से, मिले, मिलेवा मेरिक नाम की लड़की से उनका विचार मिल गया था, उनकी रुचि उसमें जागृत हुई थी। Whom he found to be a clever creature, जिसको कि एक चतुर प्राणी माना गया है। This young Serb had come to Switzerland, यानी ये सर्ब, सर्ब का मतलब होता है साइबेरिया से जो है वो स्विट्ज़रलैंड में जो साइबेरिया है वहाँ पर जो स्विट्ज़रलैंड से आई थी वो लड़की। बिकॉज क्यों आई थी? क्योंकि the university in Zurich was one of the few in Europe, कि यूरोप में ज़्यूरिख ही एक ऐसी यूनिवर्सिटी थी जहाँ पर वुमन कुड गेट डिग्री, जहाँ पर महिलाएँ अपनी डिग्री ले सकती थी, वहाँ पर पढ़ाई कर सकती थी। Einstein saw in her an ally against the Philistine. Philistines मतलब कि केवल उसी लड़की को यहाँ पर आइंस्टाइन ने देखा उन लड़कियों में से जो फिलिस्तीन से जिसे कि लड़कियों को पढ़ाना नहीं है और उन्हें जो है घर के काम करवाना है, तो वो उन फिलिस्ट पहली लड़की को इसको फिलिस्तीन माना था उस उन्होंने। Those people in his family, वो लोग उनके परिवार में, एंड एट द यूनिवर्सिटी और यूनिवर्सिटी में, with whom he was constantly at odd, और उनको जो है वो, वो लोग जो है अलग लगे थे, ओड लगे थे बिल्कुल। The couple fell in love, अब दोनों में आपस में प्रेम हो गया, आइंस्टाइन में और मिलेवा में। Letter survive in which they put their affections into words, उन दोनों में पत्र एक दूसरे को देने दिए जाने लगे।
मिक्सिंग साइंस विथ टेंडरनेस, और उस, उन पत्रों में वो क्या करते थे, साइंस हमेशा होता था, साइंस के वर्ड्स हमेशा होते थे वो। रोट आइंस्टाइन, अब यहाँ पर देखो आइंस्टाइन ने लिखा उस पत्र में कि हाउ हैप्पी एंड प्राउड, कि कितना गर्व है मुझे और कितना खुश हूँ मैं। I shall be when we both have brought our work relativity, कि किस प्रकार से हम लोग जो है ये कार्य करेंगे दोनों मिलकर और लाएंगे रिलेटिविटी यानी कि सापेक्षता टू विक्टोरियस कंक्लूजन, और सापेक्षता के निष्कर्ष पर हम लोग पहुंचेंगे। ओके स्टूडेंट्स, बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में इसको कंप्लीट करेंगे। ठीक है, हैव ए नाइस डे।